डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं? चलिए आज हम लोग एक नया टॉपिक के साथ मिलते हैं जिसका नाम क्या है जी? इसका नाम है chemical bonding. दिख रहा होगा आप लोगों को, दिख रहा है ना? तो chemical bonding के साथ हम लोग मिलते हैं। ये बड़ा बेसिक चैप्टर है chemistry का, इसलिए ज़रा दिल से पढ़िएगा आप। तो क्या होगा, ये ऑर्गेनिक में भी ज़रूरत पड़ता है chemical bonding का, इनऑर्गेनिक में भी ज़रूरत पड़ता है। आप देखिएगा class11 12 का इनऑर्गेनिक बाद में हम पढ़ाएंगे, इनऑर्गेनिक वाला पोर्शन देखिएगा। नाइन सेवेंटी परसेंट लगभग क्वेश्चन आपका इनऑर्गेनिक का without touching the syllabus of inorganic chemistry बना सकते हो अगर ये चैप्टर आपका क्लियर है। फॉलो मत को, इसलिए इस चैप्टर को बहुत अच्छा से आपको पढ़ना है मेरे साथ। देखते हैं अभी हम लोग। तो chemical bonding के बारे में बहुत सारा लोअर क्लास में आप पढ़े होंगे, बहुत बॉन्ड के बारे में कुछ कुछ आपको नॉलेज होगा ही। अब उससे आगे का नॉलेज हम लोग गेन करेंगे यहाँ से। तो chemical bonding किसको बोलते हैं बच्चों? Chemical bonding बोलते हैं the force of attraction between the atoms in a molecule is known as chemical bond. Chemical bond किसको बोलते हैं रे? एटम के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है ना, उसी को बोलते हैं। followkrtehona बात को। और ये जो टेंडेंसी है किसी एटम का chemical bond बनाने का, उसी को बोलते हैं chemical bonding. फॉलो करते हो बात को। The force of attraction between the atoms in a molecule is known as chemical bond and tendency of an atom to form a chemical bond is known as chemical bonding. Okay, समझ में आ रहा है आप लोगों को? अब हम लोग बात करते हैं क्या जी, हम लोग बात करते हैं chemical bond कोई एटम क्यों बनाता है, ये जानना थोड़ा जरूरी है। कोई भी चीज़ जो होता है उसके पीछे कुछ कॉज होता है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं cause of formation of, cause of formation of chemical bond, cause of formation of chemical bond. कोई भी एटम chemical bond क्यों बनाता है जी? इसके पीछे दो कारण है, दो कॉज है, हम लोग पढ़ेंगे। एक बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी ऑफ वैलेंसी, दूसरा एनर्जी कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो एक एक करके क्लियर करते हैं हम लोग। पहला कॉज क्या है बाबू? पहला कॉज है electronic theory of valency. Electronic theory of हम लोग बात करते हैं वैलेंसी। एक कॉज कौन दिया था जी? यहाँ पर दो साइंटिस्ट का नाम जुड़ा हुआ है, एक साइंटिस्ट कॉसेल और दूसरा कौन? लेवी साहब। लेवी साहब। एक्चुअली कॉसेल साहब किसका कॉन्सेप्ट दिए हैं पता है आपको?
Ionic bond का। और लेविस साहब किसका कॉन्सेप्ट दिए हैं? Covalent bond का। और ये दोनों कॉन्सेप्ट यहाँ कंबाइंड है इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी ऑफ वैलेंसी में, इसलिए दोनों का नाम लिखना जरूरी है, नहीं तो फिर तो समझ रहे हो ना आप, कौशल साहब का कॉन्सेप्ट दोगे उसका नाम नहीं लिखोगे, लोइस, लोइस साहब का नाम लिख दोगे तो फिर होगा ना जी टेंशन। तो इसी टेंशन, लेविस का कॉन्सेप्ट लिखोगे और उनका नाम नहीं दोगे कौशल साहब को तो, तो भी टेंशन, दोनों को खुश रखना है, इसलिए इस थ्योरी में दोनों का कॉन्सेप्ट है, इसलिए इसका नाम यहाँ पर कौशल और लेविस दोनों का थ्योरी हम लोग बोलते हैं। फॉलो करते हो बात को। तो होता है क्या जानते हो, सारा एलिमेंट क्या करना चाहता जी, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन गेन करना चाहता है। कैसे? लाइक इनर्ट गैस, नाम सुने आप इनर्ट गैस ना, कौन कौन है रे बाबू? <clears throat> Helium, sorry helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सब क्या है जी? ये सब इनर्ट गैस है। क्या है ये सब? इनर्ट गैस है। Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सब सब क्या है रे बाबू? इनर्ट गैस है। फॉलो करते हो बात को। तो हम लोग बात करते हैं यहाँ पर हीलियम, हीलियम का आउटरमोस्ट कॉन्फ़िगरेशन में कितना इलेक्ट्रॉन होता है पता है आपको? One S two. नियॉन का क्या होता है outermost configuration? Two S two P six. Argon का क्या होता है जी? Three S two P six. और क्रिप्टन का क्या होता है जी? हम लोग बात करते हैं four S two P six. Follow कर रहे हैं आप। और इसका क्या होगा रे बाबू? Five S two P six. इसका क्या होगा जी? Six S two P six. Follow करते हो। तो अल्टीमेटली हम लोग बात करते हैं यहाँ पर, देखिए इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, कितना है? दो इलेक्ट्रॉन है, है ना, टू इलेक्ट्रॉन। और इसमें कितना है, इस सब में, सब में देखो तो टू प्लस सिक्स कितना है, एट इलेक्ट्रॉन। तो इनर्ट गैस का आइदर डुप्लेट होता है या ऑक्टेट होता है, और डुप्लेट और ऑक्टेट स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन माना जाता है, इसलिए ये सब इनर्ट होता है, नॉन रिएक्टिंग है, थोड़ा बहुत रिएक्ट करता है जेनन उनन देखेंगे हम लोग, लेकिन ये सब क्या है, इनर्ट है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है। तो सारा एलिमेंट क्या करना चाहता है जानते हो, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन गेन करना चाहता है, किसके जैसा? इनर्ट गैस के जैसा। तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन गेन करने का बेसिकली दो तरीका है यहाँ, एक तो covalent bond बनाना या ionic bond बनाना। आयनिक उसको electrovalent bond भी बोलते हैं। तो हम लोग क्या बात करते हैं जी, जैसे एन ए और सी एल दोनों अलग अलग घूम रहा था, दोनों में हुआ कि भैया हम लोग बड़ा अनस्टेबल हैं, ऐसा करते हैं जरा हम लोग गला मिलते हैं, गला मिलते हैं मतलब क्या, बॉन्ड बनाते हैं यार। तो क्या हुआ, इसका आउटरमोस्ट कॉन्फ़िगरेशन में टू एट वन इलेक्ट्रॉन था, इसका क्या था जी, टू एट सेवन था। तो देखो ये क्या स्टेबल है, नहीं है, ये क्या स्टेबल है, नहीं है। तो फिर दोनों क्या किया पता है आपको, दोनों आपस में गला मिला और क्या किया, बोला भैया ऐसा करो ना, मेरा ये जो इलेक्ट्रॉन है ना आपको दे देते हैं, तो आपको ये वाला दे देंगे तो ये क्या हो जाएगा, देखो तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ चला जाएगा तो एट नहीं हो जाएगा। तो नेचुरल बात है, यहाँ पर सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, किसको, क्लोरीन को, तो अल्टीमेटली ये वाला वन चला गया वहाँ, तो यहाँ क्या हो गया जी, एट। अब बोलो इसका भी ऑक्टेट आउटरमोस्ट में, इसका भी ऑक्टेट, तो क्या इनर्ट के जैसा स्टेबल नहीं हो गया? मतलब सोडियम क्या किया जी, एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन गेन किया, और दोनों का स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हो गया, किसके जैसा, इनर्ट गैस के जैसा। तो नेचुरल बात है, ये जो लूज और गेन करके जो बॉन्ड बनता है, पढ़ेंगे हम लोग आगे, उसको क्या बोलते हैं जी? उसको बोलते हैं ionic bond. followkrtehona बात को। तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन गेन करने का एक तरीका हुआ ना, लूज करना, दूसरा गेन करना और ionic bond बनाना। दूसरा एक और होता है, जैसे एच सी एल हम लोग बात करते हैं तो एच एक इलेक्ट्रॉन देता है और सी एल एक इलेक्ट्रॉन देता है। तो देखने आप क्या बात करते हैं, बैलेंस सेल का इलेक्ट्रॉन यहाँ क्या करता है जी? शेयरिंग करता है, शेयरिंग, शेयरिंग, ध्यान देना जरा। तो शेयरिंग कैसे होगा जी? इसके पास भी एक अनपेयर इलेक्ट्रॉन, इसके पास भी एक अनपेयर इलेक्ट्रॉन, सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है हेलोजन का, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया, एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन दिया, और ये दोनों क्या किया जी? शेयरिंग किया। अब देखिए हाइड्रोजन के पास ये दोनों इलेक्ट्रॉन में दोनों का अधिकार है, यहाँ पर सोडियम दे दिया क्लोरीन को, बोला जाओ यस करो, कोई मतलब नहीं हमको उस इलेक्ट्रॉन से। लेकिन हाइड्रोजन क्लोरीन को बोला कि तुम भी दो हम भी देंगे, मिल बांट कर खाएँगे। और इसी को क्या बोलते हैं जी, मिल बांट कर खाने वाले को covalent bond. देखेंगे इस सब के बारे में डिटेल हम लोग पढ़ेंगे। तो जो भी रहे, तो यहाँ पर शेयरिंग करने के बाद हाइड्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन हो गया? टू, मतलब ये हीलियम वाला कॉन्फ़िगरेशन हो गया, मतलब डुप्लेट हो गया, ये स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हो गया। और सीएल के पास कितना हो गया? देखो तो हम लोग बात करते हैं टू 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 सिक्स, और ये शेयर वाला लेके कितना हुआ? एट। तो नेचुरल बात है इसका एक ऑक्टेट हो गया। कहने मतलब क्या हुआ? कहने मतलब स्टेबल गेन कॉन्फ़िगरेशन गेन करने के लिए एलिमेंट क्या करता है जी? आइदर लूज करता है या गेन करता है। सोडियम लूज किया, क्लोरीन गेन किया, और क्या हुआ? स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हो गया इनर्ट गैस जैसा। और ये बॉन्ड जो बना कैसे बना? लूज और गेन से ionic bond. और यहाँ पर क्या हुआ जी? शेयरिंग किया तो भी स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हुआ। और कौन बॉन्ड बना ये वाला? Covalent bond. तो कहने मतलब ये वाला कॉन्सेप्ट कौन दिया है? कोसेल साहब ने। ये वाला कॉन्सेप्ट कौन दिया है? लेविस साहब ने। इसलिए इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी ऑफ वैलेंसी में हम लोग दोनों बात करते हैं, किनका? कोसेल साहब का और लेविस साहब का। followkrtehona बात को। तो नेचुरल बात है, according to electronic theory of valency chemical bond क्यों बनता है रे बाबू? बिकॉज यहाँ पर क्या करता है जी, every element have tendency to gain stable configuration like inert gas by losing और गेनिंग और शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। ओके, फॉलो बात को। तो लूज और गेन कर का मतलब क्या करेगा? ionic bond. और शेयरिंग का मतलब क्या हुआ? Covalent bond. तो नेचुरल बात है बॉन्ड क्यों बनाता है? ये वाला कॉन्फ़िगरेशन गेन करने के लिए। क्या समझ में आया? इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी वैलेंसी समझ आया? सिंपल सा बात है, ये तो लोअर क्लास में भी पढ़ते होंगे आप। क्लियर? कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। दिक्कत कैसे होगा यार, देखते हैं ना अभी आगे आगे। अगला हम लोग क्या बात करते हैं जी, नेक्स्ट दूसरा एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एनर्जी कॉन्सेप्ट। आप जानते ही हो एनर्जी बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है जी। आपके घर में जो पानी आता है नल से, क्यों आता है? टंकी में ऊपर में रहता है, वहाँ उसका पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा रहता है पानी का।
आपके घर पहुंच जाता है तो पोटेंशियल एनर्जी घट जाता है जी, स्टेबिलिटी बढ़ जाता है। साइकिल बार बार गिर जाना चाहता, कहीं साइकिल खड़ा रहता है देखते हो मौका मिलता है गिर जाता है जी, क्योंकि गिर जाने से उसका एनर्जी घट जाएगा, एमजीएच घट जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी घट जाएगा, तो वो स्टेबल हो जाएगा। दुनिया स्टेबिलिटी तरफ जाती है, तो कोई एलिमेंट भी चाहता है कि हम स्टेबल फॉर्म गेन करें, कैसे? अपना एनर्जी को घटा के। तो chemical bond बनने से क्या होता है जी, एनर्जी घटता है। कैसे? देखिए सेकेंड कॉन्सेप्ट हम लोग बात करते हैं। कॉज ऑफ फॉर्मेशन का सेकेंड कॉन्सेप्ट क्या है जी? Cause of formation of chemical bond का सेकेंड कॉन्सेप्ट है एनर्जी कॉन्सेप्ट। क्यों बनाता है कोई भी एलिमेंट जी chemical bond? अपना एनर्जी को घटाने के लिए या स्टेबिलिटी को बढ़ाने के लिए। फॉलो करते हो बात को, अपना एनर्जी को घटाने के लिए या स्टेबिलिटी को बढ़ाने के लिए। तो सेकेंड कॉन्सेप्ट क्या है? एनर्जी कॉन्सेप्ट। फॉलो करते हो बात को, अभी बहुत जगह ये बेसिक चीज़ है एनर्जी कॉन्सेप्ट। हर जगह जब भी कंफ्यूजन हो chemical bonding में ना, तो याद रखना एनर्जी कॉन्सेप्ट। फॉलो बात को, क्योंकि फाइनली एनर्जी घटाने के लिए ही chemical bond बनता है। देखो जरा सा हम लोग कैसे बात करते हैं। जब भी कोई chemical bond बनेगा दो ठो एटम के बीच में, कोई भी रहे, तो दो गो एटम के बीच में chemical bond बनेगा। chemical bond बहुत तरीके से बन सकता है, देखेंगे हम लोग। तो जैसे हम लोग बात करते हैं ए और बी कोई दो ठो एटम है, इसके बीच में chemical bond बनेगा। तो जानते हो जब एक दूसरे के पास दोनों एटम आएगा तो क्या होगा जी, इस केस में <clears throat> दो तरह का फोर्स लगेगा, एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और दूसरा फोर्स ऑफ रिपल्सन। फॉलो करते हो बात को, एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और दूसरा फोर्स ऑफ रिपल्सन। तो मान लो एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, दूसरा क्या है जी, फोर्स ऑफ रिपल्सन है। फॉलो करते हो बात को। तो जब भी chemical bond रहेगा बनेगा, दो एटम एक दूसरे का पास रहेगा, तो कंफर्म बात है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ज़्यादा होना पड़ेगा, किससे? फोर्स ऑफ रिपल्सन से। और ये अट्रैक्शन रिपल्सन बहुत तरीके से हम लोग बात कर सकते हैं। कैसे? सपोज करो एक हम लोग बात करते हैं, इसका इलेक्ट्रॉन इसका न्यूक्लियस के बीच में क्या होगा जी, अट्रैक्शन होगा। इसका इलेक्ट्रॉन इसका न्यूक्लियस के बीच में क्या होगा, अट्रैक्शन होगा। इसका इलेक्ट्रॉन और इसका इलेक्ट्रॉन के बीच में क्या होगा जी, हम लोग बात करते हैं रिपल्सन होगा। फिर हम लोग क्या बात करते हैं जी, अगर कहीं इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर दिया तो चार्ज डेवलप किया तो उसके चलते भी अट्रैक्शन होगा। कंफर्म बात है यहाँ पर दो तरह का फोर्स तो लगेगा, आइदर अट्रैक्शन, एक फोर्स लगेगा क्या अट्रैक्शन, और दूसरा क्या लगेगा रिपल्सन। फॉलो करो बात को। लेकिन chemical bond बनने के लिए क्या होना पड़ेगा बोलो ना, अरे दोनों एटम एक दूसरे के पास रहेगा तो कंफर्म बात है कि अट्रैक्शन ज़्यादा होगा किससे, रिपल्सन से, तभी तो chemical bond बनेगा। फॉलो करते हो बात को। और chemistry की दुनिया में आगे आपको समझाएंगे अच्छा से डिटेल से। जब भी हम बात करेंगे अट्रैक्शन का तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में क्या होता है जानते हो, एनर्जी वहां से निकलता है। जब भी अट्रैक्शन होता है दोनों के बीच में कहीं पर एटम के बीच में तो एनर्जी निकलता है, तो एनर्जी निकलेगा तो एनर्जी घटेगा, तो स्टेबिलिटी क्या होगा रे, स्टेबिलिटी क्या होगा, बढ़ेगा। एनर्जी अगर घटेगा तो स्टेबिलिटी क्या होगा जी, बढ़ेगा। तो ने, और रिपल्सन से क्या होता है जानते हो, रिपल्सन से एनर्जी बढ़ता है। रिपल्सन से क्या होता है, एनर्जी बढ़ता है। और chemical bond बनने के लिए अट्रैक्शन को ज़्यादा होना पड़ेगा रिपल्सन से। कहने मतलब attraction must be greater than repulsion. और अट्रैक्शन क्या करता है, अट्रैक्शन एनर्जी को क्या करता है रे बाबू, एनर्जी को घटाता है। जबकि रिपल्सन क्या करता है, सिंपली समझिए आप, एनर्जी को बढ़ाता है। अब बोलो ये एनर्जी को बढ़ाने वाला चीज़ है, ये घटाने वाला चीज़ है, और अट्रैक्शन ज़्यादा होता है chemical bond में, तो घटाने वाला चीज़ ज़्यादा हुआ, बढ़ाने वाला चीज़ कम हुआ, तो कंफर्म बात है एनर्जी फाइनली क्या होगा, घटेगा। घटेगा कि बोलो ना आप। कहने का मतलब सोडियम और क्लोरीन मान लो जब एक दो अलग-अलग था जी तो इसका एनर्जी ज़्यादा था, जब एक दूसरे का पास आया, एक इलेक्ट्रॉन ये लूज किया, एक इलेक्ट्रॉन गेन किया, तो इसके बीच में अट्रैक्शन भी हुआ और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन भी हुआ, या कई तरीके से अट्रैक्शन रिपल्सन अभी बताए हम, हो सकता है। तो नेचुरल बात है कुछ भी हो, यहाँ attraction must be greater than repulsion होगा, मतलब attraction must be greater than repulsion होगा, मतलब अट्रैक्शन जब ज़्यादा होगा तो फाइनली एनर्जी ज़्यादा निकला होगा, रिपल्सन अगर कम होगा तो फाइनल एनर्जी कम बढ़ा होगा। तो बोलो ये दोनों मिला के अगर अट्रैक्शन ज़्यादा है रिपल्सन से तो एनर्जी ज़्यादा घटा होगा, तो ज़्यादा अगर एनर्जी घटेगा तो फाइनली एनर्जी घट गया होगा जी, किसका, एटम का। कहने मतलब सोडियम और क्लोरीन जब अकेले घूम रहा था जी तो क्या था, उसका एनर्जी ज़्यादा था, और जब ये NaCl कंपाउंड बनाया ना तो अट्रैक्शन ज़्यादा हुआ, मतलब एनर्जी ज़्यादा घट गया, मतलब एनर्जी कम हो गया। कहने मतलब एटम जब बॉन्ड नहीं बनाता है उसका एनर्जी ज़्यादा होता है, बॉन्ड बनाने से उसका एनर्जी कम हो जाता है। तो बोलो बॉन्ड बनाएगा या नहीं बनाएगा, बनाएगा। फॉलो मत को, क्यों, अपना एनर्जी को या पोटेंशियल एनर्जी को घटाने के लिए और स्टेबिलिटी को बढ़ाने के लिए। तो हम लोग बोल सकते हैं एनर्जी कॉन्सेप्ट को अंग्रेज की तरह, अंग्रेजी में कैसे बोल सकते हैं, When two atoms are brought closer to form a chemical bond, then two types of force exist between them, that is force of attraction and force of repulsion. Force of attraction is always associated with decrease in potential energy of a molecule and increase in stability. Therefore, a chemical bond is formed by atom to decrease its potential energy and increase its stability. Clear है? मतलब chemical bond एटम क्यों बनाता है जी, अपना पोटेंशियल एनर्जी को घटाने के लिए और स्टेबिलिटी को बढ़ाने के लिए। क्लियर? कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। क्या दिक्कत है इसमें? तो दो चीज हो गया chemical bond बनाने का कॉज, एक इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी ऑफ वैलेंसी, दूसरा हम लोग क्या बात करते हैं, एनर्जी कॉन्सेप्ट। क्लियर है बाबू?
हाँ, क्लियर एकदम होना चाहिए, इसमें क्या है। अगला हम लोग बात करते हैं क्या, इस चैप्टर में बहुत बड़ा चैप्टर है, यहाँ हम लोग बहुत कुछ पढ़ेंगे। अभी आज स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ chemical bond. और टाइप्स ऑफ chemical bond में क्या-क्या पढ़ेंगे, एक तो पढ़ेंगे इलेक्ट्रोवैलेंट या ionic bond, नाम सुने आप। दूसरा क्या जी, covalent bond. तीसरा क्या जी, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। चौथा क्या जी, जिसको लिखना है टाइप्स ऑफ chemical bond लिख सकते हैं आप, इलेक्ट्रोवैलेंट और ionic bond. Second one is covalent bond. Follow करते हो बात को, क्या क्या जी, टाइप्स ऑफ बॉन्ड हम लोग जो पढ़ेंगे यहाँ, types of chemical bond, follow करते हो बात को। टाइप्स ऑफ chemical bond में क्या क्या पढ़ेंगे हम लोग, यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, एक इलेक्ट्रोवैलेंट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं जी, इलेक्ट्रोवैलेंट और ionic bond, जो भी बोलो पहला। दूसरा हम लोग क्या पढ़ेंगे जी, दूसरा हम लोग पढ़ेंगे covalent bond. ये दोनों के बारे में थोड़ा सा आपको अभी बताया गया, डिटेल में इस सब के बारे में बताएंगे। Covalent bond. तीसरा क्या है जी, कोवेलेंट का ही एक ठो टाइप है, और वहां पर क्या होता है जी, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है। क्या बनता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। फॉलो करता हूं आपको, covalent bond ही होता है। वहां पर हाइड्रोजन और क्लोरीन में दिखाए थे ना, एक हाइड्रोजन दिया था, एक क्लोरीन दिया था, लेकिन अगर कोई एक ही एटम दोनों इलेक्ट्रॉन दे और शेयरिंग हो तो उसको बोलते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड। ये सब डिटेल में हम लोग देखेंगे आगे, क्लियर है, आगे इसके बारे में डिटेल में देखेंगे। अगला अगर हम लोग बात करें कोऑर्डिनेट बॉन्ड के बाद क्या बात करते हैं जी, अगला हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे हाइड्रोजन बॉन्ड। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है यार, हाइड्रोजन बॉन्ड पूरा ऑर्गेनिक chemistry में परेशान करेगा आपको, देखेंगे आप। हाइड्रोजन बॉन्ड का बड़ा इफेक्ट होता है और हाइड्रोजन बॉन्ड बड़ा निमोनिक्स के साथ हम पढ़ाएंगे। वहाँ दो तरह का हाइड्रोजन बॉन्ड पढ़ेंगे, एक इंटरमोलिकुलर, दूसरा इंट्रामोलिकुलर। इंटरमोलिकुलर को हम कोरिलेट करते हैं इंटर कास्ट मैरिज से, डिफरेंट कास्ट का मैरिज से, सब इफेक्ट वही होता है वहाँ, देखेंगे। और इंट्रामोलिकुलर का किसके साथ होता है जी, इंट्रा कास्ट मैरिज, मतलब सेम कास्ट में जब मैरिज होता है, क्लियर है, उस सब बारे में हम लोग देखेंगे। हाइड्रोजन बॉन्ड का टू टाइप्स है, फॉर्मत को। और अगला अगर हम लोग बात करें तो क्या है जी, वेंडरवाल, वेंडर और वाल डब्लू और दो तीन ठो ये लिख दो, अरे तीन ठो नहीं लिखो, दो ठो कम से कम लिखो, वेंडरवाल फोर्स। क्या बात करते हैं जी, वेंडरवाल फोर्स का बात करते हैं। अगला अगर हम लोग पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे जी, वेंडरवाल में भी बहुत सारा फोर्स पढ़ेंगे हम लोग, Koulomb force, Debye force, London force देखेंगे। लंदन ग्रेट ब्रिटेन का राजधानी है, बहुत दूर है जी, सात समुंदर वाला फोर्स तो थोड़ा कमज़ोर होगा, इस सब के बारे में हम लोग देखेंगे, क्लियर है। तो उसको क्या बोलते हैं, वेंडरवाल का अलग अलग टाइप हम लोग पढ़ेंगे। अगला मेटेलिक बॉन्ड भी हम लोग पढ़ेंगे। मेटेलिक बॉन्ड के बारे में थोड़ा सा पढ़ना है, ज़्यादा नहीं है। इस सब के बारे में डिटेल में हम लोग बहुत सारा कुछ चीज़ पढ़ेंगे। कहाँ पर, सॉलिड में, कहाँ, class12 में एक चैप्टर है सॉलिड स्टेट में। तो जो भी रे इलेक्ट्रोवैलेंट और ionic bond, covalent bond, coordinate bond, hydrogen bond, van der Waals, ये सब सब क्या जानते हो? ये एक्चुअली हम लोग बात करते हैं इंटरमोलिकुलर फोर्स, इंटरमोलिकुलर मोलिकुल के बीच में बनता है ये वाला बॉन्ड, देखेंगे हम लोग। ये इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जी ये सब। तो इस सब के बारे में हम लोग देखेंगे। इंटरमोलिकुलर फोर्स है तो पता ही आपको ये मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट को अफेक्ट करेगा क्योंकि मोलिकुल मोलिकुल के बीच में फोर्स है। देखेंगे क्या इस सब का इफेक्ट है। तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं पहला बॉन्ड के बारे में, एक एक करके हम लोग डिटेल में सबके बारे में पढ़ेंगे। और इस चैप्टर में और क्या पढ़ना है जी, देखेंगे। ऑक्टेट रूल फेल हो जाता है कभी-कभी स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन के लिए, तो हम लोग पढ़ेंगे एक नया थ्योरी जिसका नाम है बैलेंस बॉन्ड थ्योरी। फिर वीबीटी जब औकात में आ जाएगा, नहीं समझा पाएगा पारा मैग्नेटिक बिहेवियर O2 को, तो हम लोग क्या पढ़ेंगे, MOLECULAR ORBITAL THEORY, M O T. Clear है जी, देखेंगे वो सब। फिर हम लोग क्या पढ़ेंगे जी, इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या, फजन्स रूल, उससे बहुत क्वेश्चन आता है। फिर हम लोग क्या बात करते हैं जी, हम लोग आगे पढ़ेंगे HYBRIDISATION के बारे में। तो बहुत सारा टॉपिक इंपॉर्टेंट यहाँ पर मिलेगा, एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे। और सबसे पहले आज स्टार्ट करते हैं हम लोग इलेक्ट्रोवैलेंट और ionic bond. फॉलो करते हो बात को, इलेक्ट्रोवैलेंट और ionic bond के बारे में। और इलेक्ट्रोवैलेंट और ionic bond में हम लोग को बहुत कुछ पढ़ना है, कैसे बॉन्ड बनता है, इसका क्या Favourable condition है। फिर यहाँ पर हम लोग लेटिस एनर्जी के बारे में पढ़ेंगे। लेटिस एनर्जी के बारे में डिटेल पढ़ना है इस चैप्टर में हम लोग को, क्योंकि बहुत क्वेश्चन वहाँ से आता है। फॉलो करो मत को। अगला हम लोग क्या बात करते हैं जी, इलेक्ट्रोवैलेंसी के बारे में पढ़ेंगे। इलेक्ट्रोवैलेंसी क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लॉस्ट और गेन, उसी को बोलेंगे जी, during formation of electrovalent ionic bond, उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर बहुत सारा एलिमेंट क्या करता है जानते हो, एक से ज़्यादा इलेक्ट्रोवैलेंसी दिखाता है। जैसे हम लोग बात करते हैं पी ब्लॉक में, एस एन पी ब्लॉक का है, ये क्या दिखाता है रे, हम लोग बात करते हैं इसका two S two P C two होता है कॉन्फ़िगरेशन। ये जब प्लस टू दिखाएगा तो क्या होगा, हम लोग बात करते हैं क्या जी, ये two S two P zero हो जाएगा कॉन्फ़िगरेशन। अगर ये हम लोग बात करते हैं प्लस फोर दिखाएगा तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two S zero P zero. तो कहने मतलब यहाँ एस का इलेक्ट्रॉन अगर टेक पार्ट नहीं किया तभी तो प्लस टू हुआ, मतलब एस का इलेक्ट्रॉन पी को क्या बोला, अरे बोला तू आगे आगे चल, मैं पीछे पीछे आता हूं। सुनते हो बात को, एस बोलता क्या पी को, रुको रुको साथ में जाते हैं, तो एक्टिव रहता, लेकिन ये इनर्ट है, बोला तू आगे आगे चल, मैं पीछे पीछे जाता हूं। और इसी इफेक्ट को क्या बोलते हैं, देखो ये इनर्ट है, ये बॉन्ड फॉर्मेशन में टेक पार्ट नहीं किया इसका इलेक्ट्रॉन, तो इसीलिए इसको बोलते हैं इनर्ट पेयर। और इस इफेक्ट को क्या बोलते हैं, इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो ये आगे आगे चल पीछे पीछे आता हूँ के साथ बहुत कुछ इसमें कॉज है, पढ़ेंगे डिटेल में हम लोग इनर्ट पेयर के इफेक्ट के बारे में। और वहाँ से इनऑर्गेनिक में बहुत क्वेश्चन आता है, कंपटीशन में भी आता है। तो जो भी रे एक से ज़्यादा वैलेंसी शो किया ना जी, इसको क्या बोलते हैं, वेरिएबल इलेक्ट्रोवैलेंसी, किसका, पी ब्लॉक का एलिमेंट का। इसी तरह से डी ब्लॉक में एफ ई का वैलेंसी क्या होता है, एफ ई ओ बनाया, फिर क्या बनाया जी, एफ ई टू ओ थ्री या F E C L two, फिर F E C L three. यहाँ पर वैलेंसी इसका कितना है देखो तो कितना ऑक्सीडेशन दिखा रहा है, प्लस टू, यहाँ पर क्या है प्लस थ्री। कहने मतलब ये किस तरह का एलिमेंट है जी, डी ब्लॉक का एलिमेंट है। और ये क्या है जी, पी ब्लॉक का एलिमेंट है। तो पी और डी ब्लॉक का एलिमेंट वेरिएबल इलेक्ट्रोवैलेंसी दिखाता है, फॉलो करते हो बात को। और वेरिएबल इलेक्ट्रोवैलेंसी किस लिए दिखाता है, क्यों दिखाता है, हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पर दिखाता है due to inert pair effect. तो इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या है हम लोग बहुत अच्छा से समझेंगे। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे देखेंगे, आप स्टेबिलिटी देखने के लिए जरा चोर सिपाही का भी खेल खेलेंगे, देखते हैं क्या है वो सब चोर सिपाही का खेल, इनर्ट पेयर इफेक्ट सब डिटेल में बात करेंगे। इसके आगे हम लोग क्या पढ़ेंगे जी, प्रॉपर्टीज ऑफ ionic कंपाउंड। बस ये ionic bond के बारे में सारा चीज़ कंप्लीट हो जाएगा। फॉलो करते हो बात को। तो सबसे पहले हम लोग क्या बात करते हैं, कैसे ionic bond बनता है, कैसे बनता है पता ही आप लोअर क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं। Due to complete transfer of electron, अभी देखे थे हम लोग, from highly electropositive to highly electronegative. Follow करते हो बात को। यहाँ पर कितना इलेक्ट्रॉन था इसके पास जी, यहाँ सेवन इलेक्ट्रॉन था, किसके पास, क्लोरीन के पास। एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ चला गया, टू एट वन है, और ये क्या है, टू एट सेवन है। तो ये कैसे बना, due to complete transfer of electron from a highly electropositive या metal to a highly electronegative element. Clear है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन जैसे ट्रांसफर होगा रे बाबू, तो इस पर क्या होगा, एन ए पर प्लस चार्ज, इस पर क्या होगा माइनस चार्ज। फॉलो करते हो बात को। तो आपको बताए थे यहाँ पर माइनस चार्ज होगा और इस जगह पर क्या होगा, इसे लाइन्स ऑफ फोर्स हम लोग दिखा सकते हैं। किधर से किधर होता है जी, पॉजिटिव टू नेगेटिव। कैसे होता है जी, पॉजिटिव टू नेगेटिव। क्लियर है। और ये लाइन्स ऑफ फोर्स हम लोग बहुत डायरेक्शन में दिखा सकते हैं। क्यों जी, हम लोग बात करते हैं यहाँ पर <clears throat> सॉरी, यहाँ पर क्या होता है, lines of force positive to negative दिखाते हैं जी। अब इस केस में हम लोग बात करते हैं, देखिए यहाँ पर एक्चुअली प्रत्येक एनए को क्या करता है, सिक्स सी एल माइनस घेर के रखता है। देख रहे हो, अरे ऊपर सी एल, नीचे सी एल, इधर सी एल, दाएँ सी एल, बाएँ सी एल, हवा में भी एक ठो सी एल है, दिख रहा है। अरे यहाँ भी एक ठो है, फील करो ना यार थ्री डी को, एक ठो बोर्ड के नीचे भी है। तो छः सी एल दिखा, एक दो तीन चार और एक पांचवा छठा बोर्ड के नीचे। क्लियर है। तो लाइन्स ऑफ फोर्स अलग अलग डायरेक्शन हम लोग दिखाएंगे, दिखाएंगे ना। और यहाँ पर ionic bond को हम लोग क्या बोलते हैं जी, नॉन डायरेक्शनल बॉन्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नॉन डायरेक्शनल। देखिएगा covalent bond क्या होता है जी, डायरेक्शनल होता है, वहां डायरेक्शन दिखाते हैं। यहाँ पर हम लोग क्या बात करते हैं जी, नॉन डायरेक्शनल। फॉलो करते हो बात को। अब जो भी रहे हम लोग क्या बात करते हैं इस केस में, इस केस में यहाँ पर एन ए सी एल के बारे में सॉलिड है, और एन ए सी एल का स्ट्रक्चर क्या होता है पता है आपको, ये एफ सी सी बोलता है, एफ सी सी है फेस सेंटर क्यूबिक। और यहाँ से बराबर engineering medical में क्वेश्चन आता है, देखेंगे जब सॉलिड पढ़ेंगे तो यहाँ भी बहुत निमोनिक्स है मेरा, सारा क्वेश्चन बनाने के लिए IIT और medical का जबरदस्त निमोनिक्स है, पढ़ेंगे आप क्या है एफसीसी तो बताएंगे आपको। तो जो भी रहे हम लोग क्या बात करते हैं जी, इस केस में अगर हम लोग बात करें, हम लोग और कहीं भी दिखा सकते हैं, जैसे क्या एमजीओ में दिखा सकते हैं। यहाँ पर क्या है 6 इलेक्ट्रॉन, इसका लुईस डॉट स्ट्रक्चर ऐसे ही है, और इसका क्या है क्रॉस से दिखा रहे हैं इलेक्ट्रॉन को, ये दोनों इलेक्ट्रॉन दे देगा इसको तो क्या हो जाएगा रे, इसका था 2 8 2 और यहाँ पर क्या था 2 और 6 था, तो 2 इलेक्ट्रॉन चला गया तो 8 हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, ये भी 8 हो जाएगा। क्लियर है। इसी तरह से एल टू ओ थ्री में दिखा सकते हैं, ए एल टू एल्यूमिनियम का बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है रे बाबू, 3 है। तो नेचुरल बात है, हम लोग क्या बात करते हैं जी, यहाँ 3 ऑक्सीजन उसके बगल में आया कि भैया 2 घट रहा है मेरा, दीजिए ना, आपके बैलेंस सेल में 3 है तो दे दिया 2। अब ये क्या हुआ, ये भी मांगा के तो ये इसको भी 2 ठो दे दिया, दे दिया जी। अब एक इसका बच गया, इसको दे दिया, एक इसका दे दिया, तो इसका भी कितना हो गया देखो तो 8 हो गया, नहीं हो गया बोलो ना आप। तो इस तरह से एल टू ओ थ्री में बनता है। क्लियर है। देखेंगे हम लोग कैसे और भी बॉन्ड बनता है। चलिए अगला हम लोग बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है ionic bond के लिए, इसका Favourable condition क्या है, ionic bond आसानी से कब बनता है जी, वो बात जानना जरूरी है। इससे क्वेश्चन पूछता है engineering medical में, कंपटीशन में बहुत बात बनाता है जी, लेकिन आपको बार बार बोल रहे हैं, ये कोई भी एलिमेंट, कोई भी एटम पागल नहीं है कि अपना स्टेबिलिटी घटाने के लिए बॉन्ड बनाएगा। वो किस लिए बनाता है, अपना स्टेबिलिटी को बढ़ाने के लिए, मतलब एनर्जी को घटाने के लिए। कितनों बात बनाए आप समझ लेना, फाइनली एनर्जी घटेगा तभी chemical bond बनेगा। क्लियर है। तो अल्टीमेटली हम लोग क्या बात करते हैं बाबू, Favourable condition for the formation of ionic bond हम लोग बात करते हैं। क्या बात करते हैं जी, Favourable condition for ionic bond, favourable condition for हम लोग बात करते हैं आयनिक या electrovalent bond. फॉलो करते हो बात को, क्या Favourable condition है, तो ionic bond कैसे बनता है ये देख लेते हैं हम लोग, तो Favourable condition पता चलेगा। देखिए पहला स्टेप इसका क्या है ionic bond बनने का, यहाँ पर हम लोग एन ए अगर गैसियस स्टेट में है तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ निकला रे बाबू, तो क्या बनेगा, एन ए प्लस गैस बनेगा ना, बोलो ना आप। और इस केस में अगर हम लोग बात करें क्या बनेगा जी, एन ए प्लस गैस बनेगा। सुनते हो। और यहां पर जब इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो एनर्जी खर्च होगा जी, और इस एनर्जी का नाम क्या है बोलिए तो, इसी एनर्जी का नाम है ना जी ionization potential, ionization energy, ionization enthalpy, जो मन बुझाए कहिए आप। किसको बोलते हैं ionization energy? Amount of energy required to remove electron from a isolated gaseous atom. Okay, इसको क्या बोलते हैं? आईपी, आयनाइजेशन एनर्जी। क्लियर है? किसी भी गैसियस एटम से एक इलेक्ट्रॉन को निकालने में जो एनर्जी खर्च होता है उसको क्या बोलते हैं जी? आयनाइजेशन पोटेंशियल। बहुत कठिन बात है। सेकेंड बात देखिए आप, सेकेंड इंपॉर्टेंट बात क्या है जी? हम लोग बात करते हैं यहाँ पर अभी सी एल माइनस में वो इलेक्ट्रॉन तो गेन करेगा, सी एल माइनस जो सोडियम दिया तो सी एल क्या करेगा जी? एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और क्या होगा? प्लस वन इलेक्ट्रॉन होगा। अरे बाबू, तो अल्टीमेटली क्या होगा यहाँ? सी एल माइनस गैस बनेगा। और जानते हो जब इलेक्ट्रॉन वहां जाएगा ऐड होने तो क्या होगा? एनर्जी निकलेगा जी। क्या निकलेगा? एनर्जी। और इसी एनर्जी को बोलते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, या इसको बोलते हैं electron gain enthalpy. Electron gain कराए एक ठो, देखो जोड़े तब जो एनर्जी निकला उसको क्या बोलते हैं? Electron affinity. Amount of energy released when one electron is added in a isolated gaseous system. किसी गैसियस सिस्टम में अगर एक ठो इलेक्ट्रॉन को ऐड करेंगे तो क्या होगा? जो एनर्जी निकलेगा उसको क्या बोलेंगे रे बाबू? इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बोलेंगे। बहुत कठिन बात है क्या? तो ये दो काम होगा। और तीसरा स्टेप में क्या होगा? एन ए प्लस गैस और सी एल माइनस गैस क्या करेगा? सॉलिड बनाएगा और स्टेबल होना चाहेगा। तो यहां पर क्या बन जाएगा जी? एन ए सी एल सॉलिड। और यहां भी एनर्जी निकलेगा जी, निकलेगा ना। और इस एनर्जी का नाम क्या है पता है आपको? लैटिस एनर्जी इसको बोलते हैं। पढ़ेंगे लैटिस एनर्जी के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग, चिंता मत करिए आप। लैटिस एनर्जी इसको बोलते हैं। किसको बोलते हैं? लैटिस एनर्जी। तो लैटिस एनर्जी का क्या डेफिनेशन होगा? देखो, the amount of energy release when one mole of ionic solid is formed from its gaseous ion. समझ रहे हो ना बात को? एक मोल आयनिक सॉलिड को उसका गैसियस आयन से बनाने में जितना एनर्जी निकलता है ना जी, उसको क्या बोलते हैं? लैटिस एनर्जी। फॉलो करते हो बात को, क्लियर है? तो यहाँ लैटिस एनर्जी आप समझ गए ना। लैटिस एनर्जी का उल्टा भी डेफिनेशन हो सकता है। अगर हम लोग बात करें इधर से, इसको बनने से इतना एनर्जी निकला, अगर यही एनर्जी इसको दे देंगे तो ये टूट भी नहीं जाएगा जी। इंजीनियर दीवार तोड़ के देखता है, देखता है ना, बोलो ना आप। अरे कोई इंजीनियर कोई जाके ईंटा जोड़ते हुए देखे हो आप? वो तो जाता है, गवर्नमेंट का इंजीनियर क्या करता है, जो कॉन्ट्रैक्टर लोग काम करता है, सही कर रहा है नहीं कर रहा है, हथौड़ा उठाता है, एगो ईंटा तोड़ता है, पता चल जाता है कितना मजबूती से काम हुआ है। फॉलो करते हो ना बात को। तो इंजीनियर बनना आपको, डॉक्टर बनना है जी, तोड़ना है काटना है तो जरा सा उल्टा साइड वाला भी देखना सीखिएगा। हाँ, इसके बनने से जितना एनर्जी निकला ना बाबू, उतना एनर्जी अगर इसको दे दोगे ना तो ये इसमें टूट भी जाएगा जी।
तो लेटिस एनर्जी का उल्टा भी डिफिनेशन हो सकता है किसी भी चीज़ का। क्या हम लोग बात करते हैं, the amount of energy required to break one mole of ionic solid into its gaseous ion, वो भी लेटिस एनर्जी होगा। followkrtehona बात को, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है ना, समझ रहे हैं ना बात को। ऐसे ही मिलेगा आपको कहाँ पर, बाइंडिंग एनर्जी में। बाइंडिंग एनर्जी क्या है, न्यूक्लियस के बनने में जो एनर्जी लगता है उसको बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी। उतना एनर्जी अगर दे दोगे न्यूक्लियस को, न्यूक्लियस टूट भी जाएगा। इसलिए ध्यान देना, क्वेश्चन कभी इधर से आता है कभी इधर से आता है जी, ध्यान देना। ये जोड़ने वाला क्वेश्चन पूछा है ना इसको तोड़ने वाला क्वेश्चन पूछा है। तोड़ना वाला मतलब समझ रहे हो बात को, देखेंगे हम लोग सोल्युबिलिटी वाला, पानी में घोलेंगे तो आयन में नहीं टूटेगा, तो वो सब बात अगर करेगा तो फिर तोड़ने वाला बात करना। आप क्वेश्चन देख के समझ जाना, ये दिल जोड़ने वाला बात कर रहा है ना दिल तोड़ने वाला बात कर रहा है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है, देखेंगे हम लोग। अभी चलिए वाला कंडीशन ionic bond का फेवरेबल बात करते हैं। सबसे पहले बोलिए एनर्जी लग रहा है, एनर्जी लग रहा है, एनर्जी घुस रहा है, एनर्जी बढ़ा रहा है, बोलिए ये कम होना चाहिए ज़्यादा होना चाहिए? अरे जितना कम एनर्जी बढ़ेगा यार, जितना कम लगेगा उतना ना अच्छा है यार। तो नेचुरल बात है, ये बढ़ाने वाला एनर्जी है जी, ये लो होना चाहिए। क्या होना चाहिए? लो होना चाहिए। खर्चा है, जितना कम है उतना आसानी से इलेक्ट्रोपॉजिटिव आयन में कन्वर्ट करेगा, उतना आसानी से इलेक्ट्रॉन देगा, उतना आसानी से ionic bond बनेगा, बनेगा ना जी। ये लग रहा है, ये घुस रहा है, एनर्जी को बढ़ा रहा है, ये कम रहेगा तो स्टेबिलिटी ज़्यादा ना होगा जी। अच्छा बात है। तो आईपी क्या होना चाहिए? लो होना चाहिए, तब ना आसानी से इलेक्ट्रोपॉजिटिव आयन में कन्वर्ट करेगा। आईपी ऑफ मेटल्स क्या होना चाहिए बाबू? लो होना चाहिए। अब बोलो यहाँ एनर्जी निकल रहा है, निकलने दो ना यार, जितना निकलेगा उतना एनर्जी घटेगा, उतना स्टेबिलिटी बढ़ेगा, दिक्कत क्या है? तो ये वाला जितना निकलेगा उतना ना अच्छा जी। तो ये क्या होना चाहिए आप ही लोग बताइए, ये क्या होना चाहिए? अरे हाई होना चाहिए यार, जितना निकलेगा उतना स्टेबिलिटी बढ़ेगा। बार बार हम लोग वहीं से कहानी शुरू करें, एनर्जी को घटाने के लिए chemical bond बनता है, तो घटने दो ना यार, निकलने दो ना एनर्जी को, तो जितना ज़्यादा निकलेगा उतना स्टेबिलिटी बढ़ेगा। तो इसलिए ये अब नॉन मेटल शुड भी हाँ ये होना चाहिए कि नहीं। चलिए लेटिस एनर्जी भी जब ionic bond बन रहा है उसमें निकल रहा है जी, निकलने वाला एनर्जी है, निकलने दो ना यार, एनर्जी की बहुत ज़रूरत है। यहीं तो आईपी में दूसरे बार इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो एनर्जी कंपनसेट कर सकता है उसको, कर सकता है ना, तो लेटिस एनर्जी कंपनसेट कर सकता है किसको, आईपी को। तो निकलने दो ना, आमदनी है यार, ये आमदनी है दोनों, ये क्या है, खर्चा है, तो जितना आमदनी है होने दो। तो लेटिस एनर्जी भी क्या होना चाहिए रे बाबू, लेटिस एनर्जी भी हाई होना चाहिए। मतलब ये दोनों घटाने वाला एनर्जी है, ये जितना हाई हो उतना ज़्यादा स्टेबिलिटी है, ये बढ़ाने वाला एनर्जी है, ये जितना कम हो उतना स्टेबिलिटी ज़्यादा होगा। followkrtehona बात को, मतलब घटाने वाला energy must be greater than बढ़ाने वाला एनर्जी होना चाहिए, तभी तो chemical bond बनेगा। एटम क्या पागल है, अपना एनर्जी बढ़ाने के लिए बनेगा जी? कभी नहीं। तो कहने का मतलब क्या हुआ, ionic bond आसानी से कब बनेगा जी? IP of metal should low, E of non metal should high and lattice energy of the ionic compound should also be high. High high मत लो, अरे किसी का हाई मत लो यार, किधर नीचे से ऊपर से मत कर देना, हाय हाय मत लो, किधर से जी, नीचे से। सुनते हो ना बात को? हाँ, आगे इस सब के बारे में और भी कुछ डिटेल बात हम लोग करेंगे, लेकिन एक बार क्वेश्चन पूछ दिया था कि सम ऑफ दीज, मतलब ये तीनों में दो ठो का सम मस्ट बी ग्रेटर होना चाहिए, किससे, तीसरा से। तो क्या होगा, ये घटाने वाला energy must be greater than बढ़ाने वाला एनर्जी होना चाहिए। तो क्या होगा जी, हम लोग बात करें for the formation of ionic bond, एक हम लोग शॉर्ट में अगर बोलें ई ए एन लेटिस एनर्जी क्या होगा, मस्ट बी ग्रेटर देन क्या होना चाहिए रे बाबू, आईपी, तभी बनेगा। कहने मतलब घटाने वाला एनर्जी ज़्यादा होना चाहिए बढ़ाने वाला से, तभी बनेगा। एटम पागल नहीं है, अपना एनर्जी बढ़ाने के लिए बॉन्ड नहीं बनाएगा। क्लियर है जी? तो नेचुरल बात है, यहाँ एक बार पूछा था चॉइस में बहुत बात बना के, तो क्या होगा, घटाने वाला energy must be greater than बढ़ाने वाला एनर्जी, मतलब E N lattice energy must be greater than IP, E N lattice energy must be greater than IP. और एक चीज़ ध्यान रखना, लेटिस एनर्जी आईपी को कंपनसेट भी कर सकता है। इस सब के बारे में हम बताएंगे आपको डिटेल में कि निकलने वाला एनर्जी कभी कंपनसेट भी कर सकता है। इसके चलते आप देखिएगा बहुत कुछ इफेक्ट होता है। लिथियम इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में ऊपर में बैठा हुआ है, फॉलो मत को, और आईपी को हम क्या बोलते हैं, खर्चा, और इसको क्या बोलते हैं जी, आमदनी। क्लियर है ना जी? इसलिए केवल खर्चा देख के आप किसी को गरीब मत बोलना। क्लियर है? अगर किसी का 5 लाख पर मंथ खर्चा है रे बाबू, और एक आदमी है जिसका 3 लाख खर्चा है, तो आप बोलिएगा पहला वाला जिसका 5 लाख खर्चा है गरीब आदमी है, नहीं, पहला वाला जिसका 5 लाख खर्चा है ना वो ये है, और ये अगर बी है तो नेचुरल बात है, हम लोग बात करते हैं ये लेटिस एनर्जी क्या हुआ, आमदनी हुआ। ये वाला क्या होता है, ए का आमदनी कितना जानते हो, 10 लाख, और बी का आमदनी कितना है जी, 5 लाख। तो बोलो ये, ये 5 लाख खर्चा करता है, आमदनी कितना है उसका, 10 लाख। बी 3 लाख खर्चा, आमदनी कितना है, 5 लाख। बोलो पर मंथ इसका कितना बचता है ये का, 5 लाख, क्योंकि 10 लाख आमदनी है। पर मंथ इसका कितना बचेगा जी, 3 लाख खर्चा कर रहा है और 5 लाख आमदनी है, 2 लाख ना बच रहा है। तो बोलो ज़्यादा धनी आदमी कौन है, ए। तो बोलो केवल आईपी देख के अगर कहीं पर गड़बड़ बुझाए ना, देखेंगे हम लोग एग्जाम्पल के साथ, आईपी देख के अगर गड़बड़ बुझाए कि कम रिएक्टिव है तो समझ जाना आमदनी कहीं से होता होगा, आइदर लेटिस एनर्जी से या कहीं हाइड्रेशन एनर्जी से। मतलब केवल खर्च देख के किसी को मत डिसाइड करना, केवल आईपी देख के डिसाइड मत करना। अगर आईपी से उल्टा कहीं पर बात हो ना तो समझ जाना जरूर इसका आमदनी ज़्यादा होता होगा, मतलब ज़रूर उसका लेटिस एनर्जी ज़्यादा होगा, जरूर उसका हाइड्रेशन एनर्जी ज़्यादा होगा। इसके बारे में अभी आज शायद समझने में दिक्कत होता होगा आपको, इस सब आमदनी खर्चा के बारे में बहुत चर्चा करेंगे हम लोग फॉर्मूला को, लेकिन इतना बात तो हम लोग जानते हैं, केवल खर्चा देख के आप डिसाइड नहीं कर सकते, आमदनी भी देखना चाहिए। मतलब केवल आईपी देख के आप डिसाइड नहीं कर सकते, लेटिस एनर्जी भी देखना चाहिए। देखना चाहिए कि नहीं बोलो ना आप? अरे लेटिस एनर्जी आमदनी है यार, क्लियर है। चलिए अब हम लोग इसके आगे पढ़ेंगे किसके बारे में, ये जो लेटिस एनर्जी बड़ा परेशान कर रहा है, इस सब के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि बहुत क्वेश्चन आता है नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ज़रा लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। ओके, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। Okay, bye.